नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार बताएंगे कि महिलाओं के किन अंगों में छुपा है कौन सा रहस्य जो आपको अमीर बना सकता है। जी हाँ दोस्तों, कहते हैं कि महिलाओं के अंगों में छुपे राज को स्वयं भगवान ब्रह्मा भी नहीं समझ सके तो आम इंसान क्या समझ पाएगा। लेकिन इस सृष्टि के रचयिता भगवान ब्रह्मा ने ही महिलाओं के कुछ विशेष अंगों के बारे में बताया है जो उनके भीतर छुपे कई राज उजागर करते हैं। chanakya niti के अनुसार महिलाओं के हर अंग में उनके व्यक्तित्व से जुड़ा कोई ना कोई राज छुपा होता है। महिलाओं के शरीर के इन अंगों को देखकर आप भी उस महिला के स्वभाव से जुड़े कई राज जान सकते हैं। दोस्तों, आइए जानते हैं कि महिलाओं के अंगों में छुपे राज, किस अंग में छुपा है कौन सा राज जो पूरे घर को बना सकता है करोड़पति, जो हर कोई जानना चाहता है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, नंबर एक, महिलाओं के बाल। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि जिन महिलाओं के बाल एकदम काले और बिल्कुल सीधे होते हैं वो स्पष्ट विचारों वाली होती है। ऐसी महिलाएं ना तो किसी बात को घुमा फिरा कर कहती हैं और ना उन्हें इस तरह की कोई बात समझ में आती है। ऐसी ज्यादातर महिलाएं खुले विचारों वाली होती हैं और उनका स्वभाव बेहद सरल होता है। और दोस्तों नंबर दो, ऊंचा वक्षस्थल। दोस्तों, shamudrsastr और bhavishyapuran ओं में लिखा गया कि ऊंचे सुडोल और बड़े वक्ष स्थल वाली महिलाएं सौभाग्यशाली होती हैं। इसके सुडोल वक्ष स्थल धन संपत्ति और ऐश्वर्य का प्रतीक हैं। ऐसी महिलाएं पूरे घर को धन धान्य से भर देती हैं। दोस्तों, प्राचीन देवी प्रतिमाओं में आप देख सकते हैं कि शिल्पकारों ने बड़े वक्ष स्थलों को सौभाग्य के रूप में प्रस्तुत किया है। ऐसी महिलाएं पति के लिए एक तरह से तारणहार होती हैं। इनकी संतान भी अपेक्षाकृत ज्यादा बेहतर और सफल होती है। दोस्तों, तीसरी बात है महिलाओं की आंखें। दोस्तों, कहा जाता है कि जिन महिलाओं की आंखें बड़ी होती हैं वो दयालु और खुले विचारों वाली होती हैं। बड़ी आंखों वाली महिलाएं, बड़ी आंखों वाली महिलाओं का दिल भी उनकी आंखों की तरह ही बड़ा होता है और ऐसी महिलाओं पे सदैव देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। दोस्तों नंबर चार, महिलाओं की नाक। जिन महिलाओं की नाक खूबसूरत और सुडौल होती है उनका जीवन सुखी और संपन्न होता है। ऐसी महिला परिवार वालों के लिए काफी सौभाग्यशाली होती है और वो जो भी काम करती है उसमें उन्हें निश्चित रूप से सफलता अवश्य मिलती है।
और दोस्तों नंबर पांच, महिलाओं के होंठ। कहा जाता है कि जिन महिलाओं के होंठ छोटे होते हैं, ऐसी महिलाएं काफी सख्त स्वभाव वाली होती हैं। इसके अलावा जिन महिलाओं के होंठ दिल के आकार वाले होते हैं, वो आत्मविश्वास से भरी हुई होती हैं और उनका व्यक्तित्व काफी आकर्षण होता है। दोस्तों छठी बात है महिलाओं के पैर। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार महिलाओं के पैर छूने से इंसान के सभी पाप और दुख दूर हो जाते हैं और इंसान पुण्य का भागीदार हो जाता है। इसीलिए महिलाओं की इज्जत करनी चाहिए और हमेशा उनके पैर जरूर छूने चाहिए, जिसकी वजह से आपके ऊपर हमेशा देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। लेकिन दोस्तों आपको अपनी बीबी के पैर नहीं छूने हैं। और दोस्तों सातवीं बात है महिलाओं का पेट। कहते हैं कि जिन महिलाओं का पेट चिकना और पतला होता है वो राजसी जीवन जीती हैं। ऐसी महिलाएं उच्च पदों पर कार्यस्थ होती हैं और सुख भोगने वाली होती हैं। ऐसी महिला सामाजिक और धार्मिक स्वरूप की होती है। जिस महिला की कमर पतली होती है वो सौभाग्यशाली मानी जाती है। और दोस्तों नंबर आठ, लंबी गर्दन। दोस्तों सामुद्रिक शास्त्र में लंबी गर्दन वाली महिलाओं को मंगलकारी माना गया है। जिन महिलाओं की गर्दन लंबी होती है वो ऐश्वर्यशालिनी होती हैं। इसके पास संपूर्ण वैभव होता है और इसके रहते पति को कभी भी पैसों की कमी नहीं होती है। और दोस्तों नंबर नौ, मार्शल और पुष्ट जंघाएं। दोस्तों मार्शल और पुष्ट जंघाएं भी सौभाग्यशाली होने का प्रतीक होती हैं। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन महिलाओं की जंघाएं पुष्ट व मार्शल होती हैं तो वह औरत बहुत ही सौभाग्यशाली होती है। इसके कारण ही पति को मकान और वाहन का सुख बेहतर ढंग से प्राप्त होता है। पतली और विकृत जंघाओं को शास्त्रों में अच्छा नहीं माना गया है। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक था। हम आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। और यदि आप रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।